Hi friends, welcome to Samragya classes. आज का हमारा वीडियो है NCERT class six subject science chapter number two components of food. Components of food का मतलब होता है खाने के क्या-क्या घटक हैं, मतलब खाने के अंदर क्या-क्या चीज़ें होती हैं हमारे भोजन में। ओके, चलिए देख लेते हैं। न्यूट्रिएंट्स, न्यूट्रिएंट्स मतलब होता है पोषक तत्व। Food substances that provide nourishment to the body, वे खाने के पदार्थ जो हमारे शरीर को नरिशमेंट देते हैं, मतलब जो हमारे शरीर का पालन पोषण करते हैं, ओके, वो कहलाते हैं nutrients. The major nutrients in our food are carbohydrates, proteins, fats, vitamins and minerals. हमारे भोजन में जो बहुत ही मुख्य न्यूट्रिएंट्स होते हैं, मतलब पोषक तत्व होते हैं, वे कौन-कौन से हैं? कार्बोहाइड्रेट्स हैं, प्रोटीन है, फैट है, विटामिन है और मिनरल्स हैं। Okay, in addition food also contain dietary fibre and water. इसी के साथ साथ खाने के अंदर डाइटरी फाइबर भी होते हैं और पानी भी होता है। अच्छा, डाइटरी फाइबर का मतलब होता है जो थोड़ा हम मोटा अनाज खाते हैं कुछ, उससे क्या हमारा पेट सही रहता है और हमारी पाचन क्रिया सही रहती है, डाइजेस्टिव सिस्टम सही रहता है। तो डाइटरी फाइबर भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और पानी भी ज़रूरी है। Carbohydrates and fats mainly provide energy to our body. Carbohydrates और जो फैट है खाने के तत्व मतलब घटक, वो मुख्यतः हम लोगों को शक्ति प्रदान करते हैं हमारे शरीर को। Okay, carbohydrates, these are energy giving compounds. ये कैसे कंपाउंड हैं जो हमें शक्ति देते हैं, ये एनर्जी गिविंग कंपाउंड्स हैं। There may be simple carbohydrates और कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट्स, मतलब कार्बोहाइड्रेट्स भी दो प्रकार के होते हैं, वो सिंपल भी हो सकते हैं और कॉम्प्लेक्स भी हो सकते हैं। ओके, चलिए आगे देख लेते हैं। Fats, these are very high energy giving compounds. यहाँ पे डबल बार हो गया कंपाउंड, ये नहीं होना चाहिए, कट है। ओके, यहीं पे फुल स्टॉप लगा लेते हैं। These are very high energy giving compounds, मतलब ये बहुत ही ज़्यादा शक्ति देते हैं। कहने का मतलब ये कार्बोहाइड्रेट से भी ज़्यादा शक्ति देते हैं हमारी बॉडी में जो फैट होता है। Okay, they produce greater amount of energy than carbohydrates. ये मैंने अभी आपको बताया कि कार्बोहाइड्रेट से ज़्यादा शक्ति हमारे शरीर में पैदा करते हैं। मिनरल्स, अब मिनरल्स क्या होते हैं देख लेते हैं। These are elements required by the body in small amounts It is essential for growth and development of bones, teeth and red blood cells. जो मिनरल्स होते हैं ये हमारे शरीर को बहुत ही कम मात्रा में चाहिए होते हैं, ओके, परंतु इनसे हमारी हड्डी, हमारे दांत और हमारे रेड ब्लड सेल्स की वृद्धि और विकास दोनों होते हैं, ओके। ग्रोथ यानी वृद्धि, डेवलपमेंट यानी विकास, मतलब हमारी हड्डियाँ बढ़ती हैं, हमारे दांत मजबूत रहते हैं, किसकी वजह से? मिनरल्स की वजह से। प्रोटीन्स, प्रोटीन्स क्या होते हैं? These are body building foods, they help in the growth of the body. Proteins को बॉडी बिल्डिंग फूड कहा जाता है, ओके, और ये हमारे शरीर का निर्माण करते हैं, हमारे शरीर को बनाते हैं। जो मसल्स होती हैं वो प्रोटीन से ही बनती हैं, जिससे हमारी बॉडी की वृद्धि होती है, हमारे शरीर की, मतलब हमारा शरीर बढ़ता है। विटामिन्स देख लेते हैं। These are organic substances that protects the body from diseases. Vitamins एक प्रकार के मतलब जैविक पदार्थ होते हैं जो हमारे शरीर को बीमारियों से बचाते हैं, प्रोटेक्ट करते हैं, ओके। रफेज, रफेज क्या है देख लेते हैं। It is it is the dietary fibre present in the food, okay. तो ये खाने के ही डाइटरी फाइबर होते हैं जो कि खाने के अंदर उपस्थित रहते हैं, मतलब ऐसा भोजन जिसके अंदर रफेज होता है। जैसे मैं आपको बता दूं, जैसे रफेज का एक एग्जांपल कैबेज हो गई, मतलब रॉ रॉ चीज़ें खाना, मतलब कच्ची चीज़ें, जैसे गाजर हो गई, मूली हो गई, पत्ता गोभी हो गई, मतलब सैलड जो हम सलाद खाते हैं उसके अंदर रफेज होता है। ये क्या काम करता है? It facilitates regular movement of the bowels and prevents constipation. ये हमारी आंतों के अंदर सही तरीके से खाने को पचाने में मदद करता है और कब्ज होने से रोकता है, मतलब हमारे पेट का जो सिस्टम है, डाइजेस्टिव सिस्टम है, उसको मजबूत बना के रखता है रफेज, ओके। ये भी खाने का ही एक भाग है, कंपोनेंट है, ओके। अब देख लेते हैं next point, balance diet. Balance diet क्या कहलाती है? It provides all the nutrients that our body needs in right quantities along with adequate amount of roughage and water. Balance diet का मतलब होता है संतुलित आहार, मतलब एकदम बैलेंस खाना। वो क्या करता है? बैलेंस खाना एक्चुअली हमारे शरीर में जब भी जाता है तो हमारे शरीर को सारे प्रकार के पोषक तत्व दे देता है, ओके। तो होता क्या है, इसके अंदर सारे प्रकार के पोषक तत्व बिल्कुल सही मात्रा में होते हैं और बिल्कुल सही मात्रा में बैलेंस डाइट के अंदर रफेज भी होता है और पानी भी होता है। मैं आपको बैलेंस डाइट का एक उदाहरण दे दूं तो सबसे बेस्ट उदाहरण है मिल्क, दूध। दूध के अंदर सारे के सारे कंपोनेंट ऑफ फूड्स होते हैं, फैट होता है, कार्बोहाइड्रेट होता है, मिनरल होता है, प्रोटीन होता है, विटामिन्स होते हैं, रफेज होता है और वाटर भी होता है, ओके।
अब देखते हैं next point, deficiency diseases. Deficiency का मतलब ही होता है कमी होना, मतलब इन चीज़ों की अगर कमी होती है हमारे शरीर में, यही जो खाने के घटक हैं, कंपोनेंट्स हैं, तो हमको कुछ बीमारियाँ हो जाती हैं। Okay, these are the diseases cause due to the lack of required nutrients for a long period in the diet. ये कब होती हैं डेफिशिएंसी डिजीजेस? जब बहुत समय तक हमारे भोजन में, जो भी हम भोजन करते हैं उसके अंदर इनमें से किसी भी चीज़ की कमी आ जाती है, विटामिन्स की, फैट्स की, प्रोटीन की, तो हमें ये डेफिशिएंसी डिजीजेस होती हैं। चलिए देख लेते हैं कौन-कौन सी हैं वो। Some nutrients deficiency diseases are, कुछ नीचे बताई गई हैं यही कमी की बीमारियाँ, मतलब इन भोजन के घटकों से जो कमी हो जाती है कंपोनेंट से। ए पर दिया है प्रोटीन। प्रोटीन की कमी से क्या होती है बीमारी? देखो प्रोटीन की कमी से होती है क्वाइशरकार। क्वाइशरकार बीमारी क्या है? स्टंड ग्रोथ। स्टंड ग्रोथ मतलब आपकी जो वृद्धि हो रही है, मतलब जो आपका शरीर बढ़ रहा है वो तो या तो रुक जाएगा या बोना रह जाएगा। आपने देखे होंगे ना बोने आदमी, वो कई बार प्रोटीन की कमी से भी हो जाते हैं। थिनिंग ऑफ लेग्स, पाँव पतले पतले हो जाते हैं बच्चों के, आपने देखा होगा। और प्रोड्यूलिंग बेली, मतलब जो पेट होता है ना वो बाहर की तरफ निकल जाता है और हाथ पांव बिल्कुल पतले पतले रहते हैं। तो ये किसकी कमी से होता है? प्रोटीन की कमी से होता है ये वाली बीमारी। इसका नाम है क्वाइशरकार। नंबर बी पे दिए प्रोटीन एंड कार्बोहाइड्रेट्स, मतलब प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट्स की कमी से होती है मरास्मस। ये देख लीजिए, ये रही बीमारी का नाम मरास्मस। कंप्लीट और पार्शियल अरेस्ट ऑफ ग्रोथ, पूरी तरीके से ही बिल्कुल ग्रोथ मतलब उसका बढ़ना, उस बच्चे का बढ़ना रुक जाता है। ये मेनली बच्चों में होती है बीमारियां दोनों, क्वाइशरकार और marasmus. Okay, lack of energy, और उन बच्चों के अंदर शक्ति की भी बहुत कमी रहती है, वो बिल्कुल कमजोर दिखते हैं। नंबर सी देख लेते हैं, विटामिन डी की कमी से होती है बीमारी रिकेट्स। कौन सी बीमारी? रिकेट्स। रिकेट्स बीमारी के क्या-क्या लक्षण हैं? बोर्ड लेग्स। बोर्ड लेग्स मतलब आपने देखा है धनुष ऐसे पांव हो जाते हैं उन बच्चों के, ऐसे मुड़े हो जाते हैं सामने से, देख पा रहे हैं मैंने ये जो चित्र बना ऐसे करके ऐसे हो जाते हैं। बेंट स्पाइन, उनकी जो रीढ़ की हड्डी होती है वो भी सीधी ना होके ऐसी मुड़ जाती है। Okay, deformed bones are joint, और जो जॉइंट्स होते हैं उनके मतलब, अ, हड्डियों में वो थोड़े मुड़े हो जाते हैं। तो ये सारी बीमारी, मतलब ये जो बीमारी है ये होती है विटामिन डी की कमी से रिकेट्स। विटामिन सी की कमी से होती है स्कर्वी। जो स्कर्वी बीमारी है वो होती है विटामिन सी की कमी से। इसके अंदर क्या होता है? Bleeding and swelling of gums, जो हमारे मसूड़े होते हैं उनमें से खून निकलता है या तो उनमें सूजन आ जाती है, मतलब दोनों चीज़ें होती हैं, खून भी निकलता है और सूजन भी आ जाती है। और सेकंड इसकी लक्षण है वीकनेस, कमजोरी आ जाती है विटामिन सी की कमी से। ओके, आयोडीन। आयोडीन आप जानते हैं हमारे नमक में मिलता है, खाने से, सॉल्ट में, इसकी कमी से हो जाता है जो रोग, जो बीमारी, उसे कहते हैं ग्वाइटर। ओके, इसके क्या लक्षण है? Enlargement of thyroid gland. Thyroid gland हमारे गले में होता है, वो क्या है, एकदम बड़ा हो जाता है। आप लोगों ने देखा होगा एक बॉल जैसा आ जाता है, सूजन आ जाती है कई लोगों के गले में। वो थायराइड ग्लैंड क्या हो जाता है, बढ़ जाता है। वो किसकी कमी से बढ़ जाता है? आयोडीन की कमी से, और इस बीमारी को बोलते हैं ग्वाइटर। और इसके अंदर भी रिटार्डेड ग्रोथ, मतलब जो वृद्धि है वो थोड़ी पिछड़ जाती है, मतलब ढंग से ग्रोथ भी नहीं होती उन लोगों की जिनको ग्वाइटर हो जाता है। लास्ट एफ वाला देखें, आयरन की कमी से, आयरन भी एक एलिमेंट है जो हमारी बॉडी के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, इसकी कमी से हो जाता है एनामिया। एनामिया मतलब होता है खून की कमी, खून की कमी हो जाती है। तो इसके क्या-क्या लक्षण है? फैटीग, बहुत ज़्यादा थकान होती है, लॉस ऑफ एपिटाइट, वजन गिरने लगता है, पेल स्किन, और हमारी चमड़ी का कलर पीला पड़ने लगता है, मतलब हमारा शरीर बिल्कुल पीला दिखने लगता है जब खून की कमी आ जाती है। उसी बीमारी का नाम है एनामिया। तो ये था आपके लिए components of food का एक समरी। इस लेसन के अंदर क्या-क्या चीज़ें आपको बताई गई हैं। तो जब आप लेसन पढ़ेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा मज़ा आएगा, क्योंकि एक प्रकार से मैंने पूरा लेसन ही आपको इस शॉर्ट वीडियो में समझा दिया है। Okay, thank you for watching my video, have a nice day. और हाँ मित्रों, यदि आपको अच्छा लगता है मेरा वीडियो तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें, ताकि मैं जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंचे। Okay, thank you.